Hello guys, this is Omkar Prajapati. मैं मेरे चैनल Adarsh classes में आपका स्वागत कर रहा हूँ। आज मैं लेके आया हूँ inverse trigonometry आगे के क्वेश्चंस। इससे पहले के पार्ट में हमने दस क्वेश्चंस कराए थे और बचे हुए क्वेश्चंस जो हैं वो इस पार्ट में कराएंगे। जैसा कि मैंने हमेशा कहा कि हम जो है NCERT एग्जाम्पल्स के क्वेश्चंस कर रहे हैं और आप कॉम्पिटिटर हैं तो आपको पता है कि NCERT EXAMPLER के क्वेश्चंस की कितनी वैल्यू होती है। जितनी भी टीचिंग एग्जाम्स हैं, चाहे TGT PGT, किसी भी फील्ड में आप टीजीटी टीजीटी टीचिंग एग्जाम दे रहे हैं तो NCERT EXAMPLER के क्वेश्चन अगर मैथ्स से हैं तो आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं। <clears throat> सबसे पहला यानी कि आज का पहला यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन, इसमें लिखा है कि इफ कॉस के ब्रैकेट के अंदर है यानी कि कॉस का एंगल है साइन इनवर्स दो बटे पाँच प्लस कॉस इनवर्स एक्स बराबर जीरो है, तो हमसे पूछा है कि एक्स की वैल्यू किसके बराबर होगी। तो देखिए गाइस, आपको पता है कि कॉस जीरो कब होता है, जब इसका एंगल क्या हो पाई बाई टू, तब जीरो होता है। इसका मतलब हो गया कि यहाँ जो लिखा हुआ है साइन इनवर्स, देखिए साइन इनवर्स दो बटे पाँच लिखा है और यहाँ लिखा है कॉस इनवर्स एक्स, और इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए पाई बटे टू, ठीक है, तभी जाकर के एंगल जीरो पाई बटे तभी जो है जीरो बनेगा। तो ये तभी पॉसिबल है जब इसकी वैल्यू क्या हो, एक्स की जगह पे जो है अगर हम दो बटे पाँच रखें तो ये बन जाएगा, क्योंकि प्रॉपर्टी में हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, और कॉस इनवर्स एक्स जो है वो पाई बाई टू के बराबर होता है, ठीक है। तो इसके लिए एक्स की जगह पे क्या होना पड़ेगा, दो बटे पाँच, तो दो बटे पाँच ऑप्शन में है तो दो बटे पाँच यानी ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नए क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर इलेवन, थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे इस क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा है कि the value of sine bracket के अंदर है, ये भी साइन का एंगल ही है, टू टेन इनवर्स और जीरो पॉइंट सेवन फाइव, इसको हम थोड़ा ऐसे लिख लेते हैं, sine two tan inverse zero point seven five का मतलब होता है तीन बटे चार, ठीक है, ये हमने लिख लिया ऐसे करके। तो ये जो टू टेन थीटा का फॉर्मूला बन गया, इसको हमको साइन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो कैसे साइन के फॉर्म में कन्वर्ट होगा, ये हो जाएगा साइन, तो ये हम लोग जानते हैं टेन टू थीटा का फॉर्मूला साइन के फॉर्म में होता है, तो इसको हम लिख सकते हैं टू, सॉरी पहले साइन आएगा, साइन इनवर्स, साइन इनवर्स, फिर आएगा टू, फिर आएगा तीन बटे चार, ठीक है, फिर आएगा वन प्लस इसका स्क्वायर यानी कि नौ इस बटे सोलह, ये आ जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं तो हो जाएगा साइन और आ जाएगा साइन इनवर्स, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा तीन बटे दो, इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह, तो देखिए गाइस साइन से अब हमको एक फार्मूला और पढ़ा हमने साइन इनवर्स में, इनवर्स में क्या कि साइन और साइन इनवर्स एक्स जो है इसकी वैल्यू एक्स होती है। तो यहाँ से इसकी वैल्यू क्या निकल के आएगी, यहाँ से इसकी वैल्यू निकल के आएगी तीन बटे दो सोलह बटे पच्चीस, इसको काट देते हैं तो आठ बार में कटेगा, यानी कि हो जाएगा आठ दिया चौबीस बटे पच्चीस। और जब आप इसको भागा देंगे तो आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, ये इसका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। चलिए बढ़ते हैं हमारे नए क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। देखिए क्या क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आसान क्वेश्चन है। क्या लिखा है इन्होंने, इन्होंने लिखा है कि cos inverse cos three pi by two, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं two pi minus pi by two. क्या लिख सकते हैं, यहाँ लिखेंगे cos two pi minus pi by two, ऐसे करके, ठीक है। तो two pi minus pi by two यानी कि बन जाएगा ये कॉस पाई बाई टू, यहाँ से हो जाएगा कॉस इनवर्स और अंदर में आ जाएगा कॉस पाई बाई टू, तो आंसर आ जाएगा पाई बाई टू। ये इसका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। चलिए देखिए लास्ट क्वेश्चन, लास्ट नहीं है मतलब अभी थर्टी नंबर है। देखिए क्या लिखा है, ऑप्शन नंबर डी जो है वो वन है, ठीक है। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ ऑप्शन नंबर डी, शायद आ नहीं रहा, इसका आंसर क्या वन। क्या लिखा है इन्होंने, the value of two sec inverse two plus sine inverse one by two, ये दे रखा है। इसकी वैल्यू पूछी क्या होगी, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए क्या लिखा हुआ, two sec inverse two plus sine inverse एक बटे दो, तो हो जाएगा टू सेक इनवर्स, इस टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं, सॉरी सेक है ये, सेक, ये आ जाएगा हमारे पास सेक, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं पाई बाई यानी कि पाई बाई थ्री, ठीक है, ये पाई बाई थ्री हो जाएगा और ये हो जाएगा sine inverse sine pi by six, क्योंकि साइन पाई बाई सिक्स का वैल्यू वन बाई टू होता है। ये हो जाएगा two into pi by three, ये हो जाएगा पाई बाई सिक्स, ये हो जाएगा टू पाई बाई थ्री, ये हो जाएगा पाई बाई सिक्स। अगर इसको दो से मल्टीप्लाई किया चार, चार एक हो जाएगा पाँच, यानी कि हो जाएगा पाँच पाई बाई सिक्स, तो फाइव पाई बाई सिक्स यानी ऑप्शन नंबर बी इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखिए क्या क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, आई थिंक आपको दिख रहा होगा बढ़िया से। देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है कि if tan inverse x plus tan inverse y is equal to four pi by five, तो हमसे वैल्यू पूछी है कि कोट इनवर्स एक्स और कोट इनवर्स वाई की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। देखिए दो तरीका है इसको करने का, इसको हम कन्वर्ट करेंगे क्योंकि हमारे पास एक फार्मूला होता है। क्या फार्मूला होता है कि tan inverse x plus Cot inverse x is equal to क्या होता है, पाई बाई टू, ये होता है। अगर मैं इसको कोट में कन्वर्ट करूँ तो मैं इसको क्या लिखूंगा, pi by two minus cot inverse x, नहीं लिखूंगा, मैं लिख लेता हूँ, चलो आ जाओ। इसको लिखूंगा पाई बाई टू, मैं तो डायरेक्ट में बता देता, pi by two minus cot inverse x. इसको भी क्या लिखेंगे हम लोग, इसको भी लिखेंगे पाई बाई टू माइनस, ठीक है, कोट इनवर्स वाई, ऐसे करके। और बराबर में क्या है, बराबर में फोर पाई बटे फाइव। तो ये pi by two pi by two मिलके पाई बन जाएगा और ये पाई उधर जाके माइनस होगा, जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाई माइनस चार पाई बटे पाँच हो जाएगा, यानी कि हमारे पास आंसर आ जाएगा कोट इनवर्स एक्स, ठीक है, कोट इनवर्स वाई, ये हो जाएगा पाई माइनस फोर पाई बटे पाँच। तो पाँच से जब गुना किया जाएगा तो आंसर आ जाएगा पाई बटे फाइव, ठीक है, क्या आंसर आएगा, पाई बटे फाइव। तो पाई बटे फाइव इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है गाइस। क्या लिखा हुआ है कि sine inverse two a upon one plus a square plus cos inverse one minus a square upon one plus a square बराबर में है tan inverse two x upon one minus x square, और जबकि एक्स और ए जो है वो आपके जीरो से वन के बीच में लाई कर रहा है, तो एक्स की वैल्यू पूछिए कि एक्स का मान क्या होगा। थोड़ा समझिए, मैं यहाँ पर एक बार क्वेश्चन को लिख रहा हूँ। वीडियो अगर आपको स्लो लगता है मेरा तो आप क्या करें, थोड़ा स्पीड वीडियो को बढ़ा लें, ठीक, ऐसे करके ये हो जाएगा वन माइनस ए स्क्वायर, ठीक है, वन प्लस ए स्क्वायर, ये है tan inverse two x one minus x square, ठीक है। इसको हम क्या लिख सकते हैं गाइस, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू टेन इनवर्स ए, इसको लिख सकते हैं हम लोग टू टेन इनवर्स ए, इसको लिख सकते हैं टू टेन इनवर्स एक्स, ऐसे करके। ये टू से कट जाएगा तो ये हो जाएगा हमारे पास टेन इनवर्स ए, ठीक है, प्लस टेन इनवर्स ए, और यहाँ बचेगा हमारे पास टेन इनवर्स एक्स, ऐसे करके, ठीक है। क्योंकि ये दो बार आ जाएगा, two two tan inverse a हो जाएगा, इज इक्वल टू हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये फार्मूला बन जाएगा, ये बन जाएगा टू ए, ठीक है, वन माइनस ए स्क्वायर, और यहाँ पर आ जाएगा एक्स। तो एक्स की जो वैल्यू है वो आ चुकी है हमारे पास two a one minus a square, यानी ऑप्शन नंबर डी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आई थिंक आपको दिख रहा होगा, हाँ चलिए देखिए तो ज़्यादा ऊपर पहुंच गया। चलिए क्या लिखा है क्वेश्चन में, the value of cot, cot का एंगल है कॉस इनवर्स सात बटे पच्चीस, इसकी वैल्यू हमसे पूछ रहा है। इसको हम ट्रायंगल से बना सकते हैं, देखिए बहुत आसानी से बनेगा।
ठीक है, कॉट का कॉस है तो कॉस का फॉर्मूला होता है बी बटे एच, यानी ये सात हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस। ठीक है, तो पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस होता है, सात का स्क्वायर होता है उनचास, माइनस करेंगे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा चौबीस। ठीक है, तो हमसे किसकी वैल्यू पूछिए, कॉट, यानी कॉट के फॉर्म में निकालेंगे क्या हो जाएगा, कॉट के फॉर्म में बी बाई पी, यानी कि सात बटे चौबीस। तो इसका आंसर जो है वो निकल के आ जाएगा हमारे पास सात बटे चौबीस। तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन में, बहुत आसान क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को हम लोग बहुत आसानी से कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, ज़्यादा दिमाग लगाएंगे तो गलत हो जाएगा। देखो क्या, the value of the tan, tan की वैल्यू पूछा है और उसका एंगल है one by two cos inverse two बटे रूट फाइव। अगर इसको मैं करने का तरीका बोलूँ तो क्या करोगे आप, जो अंदर में लिखा हुआ है one by two cot inverse sorry cos inverse दो बटे रूट पाँच, ठीक है, इसको आपको क्या मानना है, थीटा। तो जब आप इसको थीटा मानोगे तो आपके पास कॉस इनवर्स दो बटे रूट पाँच की जो वैल्यू है वो तो आ जाएगी टू थीटा, यानी कि कॉस टू थीटा की जो वैल्यू है वो आ जाएगी आपके पास दो बटे रूट पाँच, ऐसे करके। ठीक है, तो जब इतनी वैल्यू आ गई तो आप क्या करो, एक ट्रायंगल यहाँ से बना लो ऐसे करके, और आपको पता है कि कॉस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बी बाई एच। ठीक है, तो बी की वैल्यू जो है वो दो है और एच की वैल्यू कितनी है, रूट पाँच। अगर इसकी वैल्यू निकालें तो इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा, पाँच का स्क्वायर में से चार को माइनस करेंगे तो एक आएगा। ठीक है, तो अब देखिए क्या आंसर निकलेगा इसका यहाँ से। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँ, ठीक है, क्योंकि कॉस को हमने माना है टू थीटा, तो हमारे पास कॉस टू थीटा ये आ जाएगा हमारे पास, ये टू थीटा है। ठीक है, तो हमको चाहिए किसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू। ठीक है, जबकि हमने इसको क्या माना है, थीटा। तो अब यहाँ से अगर इसको सॉल्व किया जाए तो थोड़ा सा बड़ा जाएगा ये क्वेश्चन, लेकिन मैं आपको बताता हूँ क्योंकि ये जो आंसर है ये आपका टू से बड़ा आएगा, जबकि कॉस आपका वन से बड़ा नहीं देता, तो ये आंसर गलत हो गया। ये भी आपका टू से बड़ा, ये भी आंसर नहीं होगा, ये भी आपका टू से बड़ा, ये भी आंसर नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि डिवाइड में इसका टू है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ये, क्योंकि रूट फाइव की वैल्यू टू पॉइंट समथिंग कुछ होती है और उसमें से टू माइनस करेंगे तो वन ही वन से छोटा बचेगा, और वन से छोटा बचेगा तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है गाइस, देखिए क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि मोड ऑफ एक्स जो है वो less than equal to zero है, तो टू टेन इनवर्स एक्स और sine inverse two x upon one plus x square की वैल्यू क्या होगी, ये हमसे पूछा है इन्होंने। तो देखिए अगर हम एक्स को टेन थीटा लिखें, अगर हम बोलें कि लेट, ठीक है, एक्स इज इक्वल टू, ठीक है, टेन थीटा, तो ये बन जाएगा हमारे पास टू थीटा। थोड़ा ध्यान देना, एक्स की जगह मैं टेन थीटा लिख रहा हूँ तो थीटा आएगा, थीटा से दोस्तों टू, टू थीटा बन जाएगा, ठीक। यहाँ लिखूंगा तो ये भी मेरे पास टू थीटा देगा, ये भी देगा क्या, टू थीटा। तो जब दोनों को मैं ऐड कर दूंगा गाइस तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर थीटा, और थीटा की जब वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा फोर टेन इनवर्स एक्स। तो ये इसका आंसर हो गया। कितना आसान तरीका से क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। चलिए देखें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, इस क्या क्वेश्चन है, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। इसमें लिखा है कि if cos inverse alpha plus cos inverse beta plus cos inverse gamma is equal to तीन पाई है, तुमसे पूछा alpha into beta plus gamma, ये प्लस है सॉरी गाइस, ठीक है। फिर लिखा है plus beta gamma plus alpha, फिर है गामा अल्फा प्लस बीटा, ये पूछा है। इसको हम लेट करके बना सकते हैं, कैसे हम इसको लेट करते हैं क्या कि alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to minus one, ठीक है। सबकी वैल्यू क्या लेट कर लिए, माइनस वन। तो यहाँ जब माइनस वन पुट करेंगे तो cos inverse minus one, cos inverse minus beta, यहाँ भी माइनस वन, यहाँ भी माइनस वन, तो ये सब पाई देंगे। मैं लिख दे रहा हूँ एक बार, ठीक है। Cos inverse minus one plus cos inverse minus one plus cos inverse minus one, ये भी पाई देगा, ये भी पाई देगा, ये भी पाई देगा, जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा थ्री पाई, यानी कि तो सेटिस्फाइड हो गया। अब यहाँ बात करो, ये बाहर में माइनस वन है, अंदर में माइनस टू आएगा, बाहर में माइनस वन है, अंदर में माइनस टू आएगा, बाहर में माइनस वन है और अंदर में माइनस टू आएगा, तो ये हो जाएगा टू, ये भी हो जाएगा टू और ये भी हो जाएगा टू, तो आंसर क्या आ जाएगा सिक्स। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखिए क्या क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें लिखा है the number of real solution of the equation, ठीक है, जो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, ऐसी कितनी एक्स की रियल वैल्यूज होंगी। तो देखिए ये भी बहुत दमदार क्वेश्चन है, मस्त क्वेश्चन है, देखिए क्या निकल के आएगा, ठीक है। यहाँ पर शायद रूट टू है, ठीक है, ये रूट टू है। तो इसको अगर मैं सॉल्व करूँ, देखिए क्या निकल के आएगा इस, इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो ये आ जाएगा हमारे पास टू कॉस स्क्वायर एक्स आएगा, यहाँ तो रूट टू है और यहाँ लिखा हुआ है कॉस इनवर्स कॉस एक्स, ऐसे करके। इसको अगर मैं सॉल्व करूँ तो आएगा रूट टू और यहाँ से आएगा कॉस एक्स, ये है रूट टू। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा गाइस एक्स, ये रूट टू से रूट टू कटा तो हमारे पास आंसर क्या आएगा cos x is equal to x. तो ये जो है वो कुछ इस प्रकार से, जैसे इसको समझ सकते हैं, जैसे कैसे लिखा हुआ कि कॉस तीस डिग्री इज इक्वल टू तीस डिग्री, ये कभी पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है, ये कभी पॉसिबल नहीं है, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो जब ये पॉसिबल नहीं है तो इसके सोल्यूशन की संख्या क्या होगी, जीरो, इनफाइनाइट नहीं जीरो। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए ये भी बहुत दमदार क्वेश्चन है, मस्त क्वेश्चन लेके आया हूँ आपको मैं।
क्या लिखा है इन्होंने? इन्होंने लिखा है कि if cos inverse greater than sine inverse x है, ठीक है, ये मैंने वीवीआई लिखा है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि जो एग्जाम हमारा होगा 2022 वाला, जो 2023 में टीजीटी का एग्जाम होगा, उसमें ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ऐसा मेरा प्रोडिक्शन है। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्या, अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, थोड़ा ध्यान देंगे आप लोग। <clears throat> ये लिखा हुआ है cos inverse x greater than, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स। अगर मैं इसको लिखूं तो क्या लिखूंगा, पाई बाई टू, ये हो जाएगा sine inverse x greater than, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स, ये उधर चला जाएगा तो हो जाएगा pi by two greater than, ठीक है, यहाँ हो जाएगा टू और यहाँ हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स, ऐसे करके टू इधर आ जाएगा तो हो जाएगा पाई बटे फोर ग्रेटर देन, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स, साइन इधर आएगा तो बन जाएगा sine pi by four greater than x, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा one by root two greater than x, यानी एक्स हमारा वन बाई रूट टू से छोटा है, एक्स जो है वो हमारा वन बाई रूट टू से छोटा है, ठीक है, जबकि हम लोग जानते हैं साइन जो है या कॉस भी है उसकी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में लाई करती है। इसका मतलब ये हो गया कि एक्स जो है वो वन बाई टू से छोटा है, तो इसका मतलब हो गया कि हमारा जो एक्स है वो कहाँ तक जाएगा, वो माइनस वन तक जाएगा, ठीक है, और छोटा किससे है, वन बाई रूट टू से, ठीक है, छोटा किससे है, वन बाई रूट टू से, और जाएगा कहाँ तक, माइनस वन तक। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका रिक्वायर्ड आंसर हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो आई थिंक गाइज ये आपको समझ में आए होंगे इतने क्वेश्चंस जो मैंने कराए हैं। अपना प्यार जरूर दिखाइए, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। आप लोग शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा तो वीडियो बनाने में मजा आएगा गाइस, ठीक है। चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में, और नया जो चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे इसका वो है मैट्रिक्स गाइस। देखिए अगला जो चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो है हमारा मैट्रिक्स, और आने वाले वीडियो में आपको मैट्रिक्स के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये सभी क्वेश्चंस हमारे, अ, किसके हैं, NCERT EXAMPLERS के क्वेश्चंस, ठीक है। ये हमारे नए वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।